जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप देख सकते हैं हिंदुस्तान पेपर में बहुत ही प्राथमिकता से दिया गया है bssc cgl को लेकर और ये बहुत ही बृहद रूप में दिया गया है। तो संपूर्ण जानकारी इसमें लेंगे। ये मुख्य पृष्ठ में दिया गया है तो आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर पेज संख्या 8 में जाइएगा तो भी दिया गया है। तो क्या है संपूर्ण जानकारी लेंगे। आयोग के द्वारा जो बताया जाता है वही इन लोगों के द्वारा निकाला जाता है। जो भी दिन भर में कार्यक्रम होते हैं तो आप देखें क्या क्या हुआ और क्या हुआ उस मीटिंग में। अ, सभी लोग बताएं कि मीटिंग हुआ, ये हुआ, ऐसे हुआ, लेकिन ये एथेंटिक यहाँ से जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी। इसलिए हमेशा से मेरा प्रयास रहता है कि सबसे पहले आप लोगों को सही न्यूज़ दिया जाए और जब तक कोई सोर्स नहीं मिलता है तब तक मैं न्यूज़ नहीं देता हूं। तो खास करके सभी विद्यार्थियों के लिए Exam Tour चैनल बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आप लोग देखें। अ, BSSC PT 23 और 24 को अब देखिएगा, अंत तक देखिएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ वास्तव में 23 और 24 की तैयारी चल रही है या आगे की संभावना है। ये पढ़ने से आपको मालूम चल जाएगा। पटना, अ, बी-, अ, बिहार कर्मचारी चयन आयोग bssc cgl तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा 23 और 24, अ, दिसंबर को आयोजित करेगा। इस परीक्षा के लिए 1000 से अधिक केंद्र राज्य भर में बनाए जा, जाने हैं। अ, परीक्षा केंद्रों पर विशेष इंतजाम किए जाएंगे। ब्यौरा, अब ब्यौरा में आ, एक पृष्ठ संख्या 8 पर देखिएगा, 1000 से अधिक केंद्र बनाए जाने हैं और अधिक व्यवस्था किया जाना है। क्या है कैसे है यहाँ देखेंगे। तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त पर, अ, संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा 23 और 24 को। अब देखिए, अब आप लोग दिल और जान से लग जाएं। अ, पटना वरीय संवाददाता बिहार कर्मचारी चयन आयोग तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा 23 और 24 दिसंबर को आयोजित करेगा। 1000 से अधिक केंद्र बनाए जाने हैं। परीक्षा केंद्र में पर, अ, पर जैमर लगाने से लेकर केंद्राधीक्षक की नियुक्ति तक विशेष ध्यान दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दिया जाएगा। परीक्षा के एक सप्ताह पहले एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। पारदर्शिता बरतने के लिए और कदाचार रोकने के लिए मुख्य सचिव बिहार एवं पुलिस महानिदेशक बिहार के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक भी हुई। अब देखिए बैठक का सूचना दिया गया है, बैठक के बारे में बताया गया है किस एवज में बैठक हुई, तो यहाँ से आपको 100% जानकारी मिल जाएगा। बैठक हुई। पीटी में 3 पुस्तक ले जा, अ, सकेंगे अभ्यर्थी। आयोग के स्पष्ट, अ, आ, आयोग ने स्पष्ट किया कि आवेदन की संख्या, अ, 40,000 से अधिक होने पर पीटी व मेंस दोनों परीक्षा का आयोजन होगा। ये तो बात हमेशा कहा जाता है। अ, परीक्षा विशेषज्ञ, अ, डॉक्टर रहमान ने बताया कि पीटी में अभ्यर्थी सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान एवं गणित विषय के एक एक टेक्स्ट बुक ले जा सकेंगे। पीटी 150, अ, अंकों की होगी। ये आप देखिए 150 क्वेश्चन की होगी, यदि अंकों की बात करेंगे तो 600 की होगी। इसके लिए, अ, two, अ, पॉइंट वन फाइव मिनट समय दिया जाएगा, यानी 2.15 मिनट कहने का अर्थ हुआ कि 2 घंटा 15 मिनट समय दिया जाएगा। यहाँ देखिए क्या ये दिए हैं, सचिवा, अ, इन पदों पर नियुक्ति। सचिवालय सहायक की बात करें तो तेरह सौ साठ, अंकेक्षक का बात करेंगे तो अंकेक्षक निबंधन सहयोग समिति की बात करेंगे तो दो सौ छप्पन, योजना सहायक की बात करेंगे तो चार सौ साठ, मलेरिया निरीक्षक की बात करेंगे तो एक सौ पच्चीस, अंकेक्षक अंकेक्षक निदेशालय तीन सौ सत्तर, डाटा एंट्री ऑपरेटर और दो। ये देखिए, ये सब होता है आपका जुनून बढ़ता है यदि ये सब आप देखते हैं तो। अब देखिए यहाँ पे क्वालिफाइंग अंक क्या है, सामान्य वर्ग के लिए चालीस प्रतिशत, पिछड़े वर्ग के लिए छत्तीस पॉइंट पचास प्रतिशत प्रतिशत, ईबीसी के लिए चौंतीस प्रतिशत, एस सी एस टी के लिए बत्तीस प्रतिशत, महिला के लिए बत्तीस प्रतिशत, दिव्यांग के लिए बत्तीस प्रतिशत। यदि इससे नीचे अंक लाते हैं तो उन विद्यार्थी का कॉपी जांच नहीं होता है, बाकी लोगों का जांच होता है, अनक्वालिफाइड कर दिया जाता है। तो अब आपको आ, मान लेना चाहिए हंड्रेड परसेंट कि अब आपका एग्ज़ाम जो है वह समय से होगा, तेईस और चौबीस को होगा। देखिए जो मीटिंग होता है वह न्यूज़ में देने के लिए बताया जाता है क्या क्या आज बैठक हुआ। तो बैठक में बताया गया कि आज आ, सफल संचालन के लिए ये मीटिंग किया गया, यानी कि आप देख सकते हैं। अब आप लोग और किसी प्रकार का कोई समस्या हो बीएसएससी विद्यार्थी का तो मेरे से आप बात कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट में कोई दिक्कत हो तो भी आप बात कर सकते हैं, आप मैसेज कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय।